हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? देखिए, आज एक सिंगल कलर में हम डिज़ाइन बनाएँगे जो कि इस तरह से हॉरिजॉन्टल बनी हुई है। नॉर्मली डिजाइनें ऐसी खड़ी खड़ी होती है, लेकिन ये इस तरह से है। बहुत कम डिजाइनें इस तरह के पड़ती हैं। ये इस तरह से उभरी उभरी डिज़ाइन आती है सिंगल कलर में और स्पेशली GENTS SWEATER में, और इसे आप कई तरह से यूज़ कर सकते हैं। तो इसको बनाना चलिए स्टार्ट करते हैं। इसको बनाने के लिए हमें फोर के मल्टीपल फंदे चाहिए, मतलब फोर फोर के ग्रुप में, जैसे एक दो तीन चार फोर हो गए, फिर उसके बाद फिर four one two three four, इस तरह से फोर फोर के ग्रुप में चाहिए और एंड में दो स्टिच एक्स्ट्रा चाहिए। एक्स्ट्रा किस लिए? एक इस किनारे की एज स्टिच, एक इस किनारे की। हमेशा एक एज, एक एक दोनों तरफ एक एज स्टिच रखना चाहिए, क्योंकि इससे ये स्मूथ आता है तो सिलाई करने में आसानी होती है और डिजाइन का भी पैटर्न बीच में बिगड़ता नहीं है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। कुछ कुछ ये ड्रॉप जैसी दिख रही है, जैसी भी आप समझे, ये आई थिंक आपको पूरी दिख रही होगी। तो और ये चार सिलाइयों की डिजाइन है। सीधी तरफ से ये इस तरह से दिखती है, राइट साइड से, और रॉन्ग साइड से ये इस तरह से दिखती है। अगर देखा जाए तो डिजाइन सिर्फ एक ही सिलाई में बनी है, बाकी सिलाइयां सिंपल सीधी उल्टी बनी है। और इसको बनाने के लिए मैंने फोर के मल्टीपल फंदे और दो फंदे एक्स्ट्रा डाल के और दो सिलाइयों का ये एज ए बॉर्डर बना लिया, जिससे ये मुड़े ना। और आप जो बॉर्डर बना रहे हैं उसके बाद शुरू कर रहे हैं। तो सपोज ये जहाँ जब स्टार्टिंग में मैंने स्टार्ट की थी, थोड़ा सा आपको दिखाने के लिए बना लिया है, और उसके बाद अब हम फर्स्ट सिलाई से इसको स्टार्ट कर रहे हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, फर्स्ट स्टिच एज स्टिच होगी तो उसे मैंने उतार लिया। आप बुनना चाहें तो बुन भी सकते हैं। अब देखिए ये चार फंदों की डिजाइन है। अब आप देखिए काउंट कर लेंगे, वन टू थ्री फोर, ठीक है। और ये जो फोर्थ फंदा होगा इसको थोड़ा सा हम इस तरह आगे से सिलाई डाल के लूज कर लेंगे, ये इस तरह से लूज कर लिया। और अब ये तीनों फंदे स्टार्टिंग के जो थ्री स्टिचेस हैं वन टू थ्री, इनको हम अभी टच नहीं करेंगे। लास्ट वाला जो फोर्थ स्टिच है इसको हम इस तरह से बैक लूप से, ये देखिए पहले थोड़ा सा ढीला कर लिया और उसके बाद हम इसे बैक लूप से, ये बैक लूप मीन्स पीछे से, ये देखिए पीछे से सिर्फ इस एक फंदे को ऐसे करके नहीं, आगे से ही ये ऐसे लेंगे और इसको ये देखिए इसको बैक लूप से, इन तीनों फंदों को नहीं, सिर्फ लास्ट वाले फोर्थ स्टिच को बैक लूप से पीछे से इस तरह से फंदा डालेंगे और सीधा बनाएंगे। और ये जो लीप लूप बना इसको हम सिलाई पे ले लेंगे, थोड़ा सा लंबा ढीला रखेंगे, अभी इनको गिराएंगे नहीं। सबसे पहले हमने लास्ट वाले लूप को आगे से बैक लूप लेके सीधा बुना, उसके बाद हम इन तीनों फंदों को भी सीधा बनाएंगे लेकिन बैक लूप से। ये देखिए इस तरह से और इस तरह से।
और ये जो लास्ट वाला फंदा है, इसको थोड़ा ये लूप जो है, ये ढीला रखेंगे, नहीं तो श्रिंक सा, सुकड़ा सा आएगा। अब फ़र्स्ट फंदे को हमने बैक लूप से ऐसे सीधा बनाया और गिरा दिया। फिर सेकंड लूप फंदे को हमने बैक लूप से सीधा बुना और हमने गिरा दिया। फिर थर्ड लूप को हमने पीछे से सीधा बुना और गिरा दिया, ठीक है? अब ये फोर्थ वाला तो हम ऑलरेडी पहले बना चुके हैं, अब इसको भी हम गिरा देंगे। तो हमारे चार के चार फंदे हो गए, देखिए, एक लूप वाला और तीन ये चार फंदे, ठीक है? फिर जस्ट इसी तरह से हम दूसरा भी बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार, ये चार फंदे हैं। चार फंदों को हम तीन फंदे स्टार्टिंग के हम टच नहीं करेंगे। लास्ट वाले फंदे को हम इस तरह से आगे से ही सिलाई को इंसर्ट करेंगे, थोड़ा सा ऐसे ढीला कर लेंगे और फिर हम सिर्फ़ इस एक फंदे को, ये देखिए, बैक लूप से इस तरह से सीधा बनाएँगे और इस तरह से खींच के थोड़ा सा ढीला रख लेंगे। बहुत ढीला भी नहीं, इतना ठीक है, जिससे श्रिंक सुकड़ी डिज़ाइन में सुकड़न ना आए। अब हम इस फ़र्स्ट वाले लूप को बैक लूप से सीधा बनाएँगे। एक, फिर सेकंड वाले को भी बैक लूप से बनाया सीधा, दो, फिर थर्ड वाले को बैक लूप से बनाया सीधा, तीन, और फोर्थ वाला हम ऑलरेडी बना चुके हैं तो फोर्थ वाले को भी गिरा देंगे। जब ये तीन बन जाएँगे तब फोर्थ वाले को लास्ट में गिराएँगे। सेम इसी तरह से इनको भी हम रिपीट करके फिर आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए, इस तरह से मैंने बना लिए। लास्ट की एक एज स्टिच बनी, इसको हम सीधा बना देंगे। तो ये हमारी फ़र्स्ट रो राइट साइड की कंप्लीट हो गई। ये देखिए, अब उल्टी तरफ़ हमें सारे फंदे नॉर्मल जैसे पर्ल बनते हैं पर्ल वाइज वैसे ही बनाने हैं। पहला फंदा हमने उतार लिया और दूसरा फंदा हमने इस तरह से उल्टा बन लिया। सारे फंदे हम एज it is pearl बना लेंगे रॉन्ग साइड की सेकेंड रो। सेकेंड रो हमने उल्टी बना ली पूरी। अब थर्ड रो पूरी सीधी बनाएँगे और फिर फोर्थ रो भी पूरी उल्टी बनाएँगे और उसके बाद फिर हम देखते हैं कि हमें क्या करना है। तो ये देखिए हमारी चार सिलाई बन गई और ये इस तरह से दिखाई दे रहा है, ये इस तरह से। अब फिर से हमें अपना पहला पैटर्न जैसी पहली सिलाई शुरू की थी अब उसी तरह से हमें बनाना है और इस तरह से हमारा पैटर्न कंप्लीट हो जाएगा। पहला फंदा एज स्टिच का है और फिर उसके बाद डिजाइन कैसे स्टार्ट होगी, इन चार फंदों में जो चौथा वाला फंदा है उसको हमें बैक लूप से सीधा बुनना है और गिराना नहीं है। फिर उसके बाद पहला फंदा बैक लूप से, फिर दूसरा फंदा बैक लूप से, फिर तीसरा फंदा बैक लूप से बिनते जाना है और गिराते जाना है। जब ये तीन फंदे बुन जाएँगे तो हमें चौथे फंदे को भी गिरा देना है। उस फंदे को हमने ऑलरेडी ये वाला जो लूप लेके पहले ही सबसे पहले बना लिया था। इसी तरह से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे। फ्रंट साइड में ये ऐसा दिखता है और बैक साइड में ये ऐसा दिखता है। तो चलिए आप भी बनाइए और ट्राई कीजिए और इसे किसी भी स्वेटर में इसे आप अपने अकॉर्डिंग यूज़ कर सकते हैं। तब तक के लिए एंजॉय निटिंग और मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।